जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel commando academy पर। दोस्तों बहुत सारे बच्चे परेशान हो गए हैं SSC GD इस बार फिजिकल को लेके। पहले 15 तारीख डेट आई थी, फिर 24 तारीख आई थी, एडमिट कार्ड भी जारी हो गए थे, अब 1 तारीख डेट आ गई है। तो अब एडमिट कार्ड आपको कहां से देखना है इसके बारे में वीडियो है, और कब तक आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे ये भी दोनों चीज इस वीडियो के माध्यम से आपको पहुंचानी है, लोगों तक शेयर भी करनी है ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक, क्योंकि ध्यान रखिए पिछला जो एडमिट कार्ड आपका है उसको रद्द कर दिया गया पूर्ण रूप से, और अब इस एडमिट कार्ड के बिना आप एंट्री भी नहीं कर पाओगे। दूसरी बात यह कि जो पहले वेबसाइट पे S S C dot N I C dot in पे जो लिंक आ रहा था अब वहां पर नहीं आएगा, जहां मैं बता रहा हूं आपको यहां पर ही आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने का मौका मिलेगा। अगर आप एसएससी की ऑफिशियल साइट पर विजिट करते रहोगे, घूमते रहोगे, आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, ध्यान रखना। यहीं से आपको डाउनलोड करना है और यहीं पे नोटिस आएगा, यहीं पे लिंक आएगा। पहले मैं आपको नोटिस दिखा देता हूं जो CRPF की ऑफिशियल वेबसाइट है, कौन सी, R E C T dot C R P F dot G O V dot in. एक बार और ध्यान से देख लेना, यहां से आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो इसका। इस वेबसाइट पर विजिट करना है। इस पे आपको भी मैं बताता हूं, अभी आपका एक नोटिस आया हुआ है, जो नोटिस कौन सा है, ये वाला देखिए सबसे ऊपर, इसमें लिखा हुआ क्या है कि आपके जो एडमिट कार्ड है जो 24/4 से आपका फिजिकल होने वाला था, अब 1/5 से होगा। और जो आपके admit card candidate are advise to visit, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि candidate are advise to visit CRPF website. कौन सी वेबसाइट जो मैं आपको बता रहा हूं, R E C T dot C R P F dot G O V dot in, जो मैंने आपको बताई भी है, यहां पर लिखी हुई भी है। इस पे आपको विजिट करना है टाइम टू टाइम और डाउनलोड करने के लिए। हो सकता है कि आपके एडमिट कार्ड 26 तारीख से पहले पहले आ जाए, 26/4 से पहले पहले आपके एडमिट कार्ड आने के पूरे चांसेस है, या 26 तारीख लास्ट है जब तक आपके एडमिट कार्ड आ जाएंगे। अब एडमिट कार्ड के लिए आपको कहां पर विजिट करना है, S S C dot N I C dot in पर नहीं, ध्यान से लिख लेना इस वेबसाइट को, यहां पर विजिट करना है। ये छोटी अल्फाबेट में लिखना आपको, मैं बड़ी में आपको समझाने के लिए लिखा हूं, R E C T dot C R P F dot G O V dot in पर। और जिन बच्चों के नंबर कम है उनको अगली SSC GD की तैयारी अभी से शुरू कर देनी लाड लो। और फिजिकल आपको पास करना ही करना है, चाहे आपके नंबर एक ज्यादा है चाहे दो ज्यादा है, ठीक है। और प्री मेडिकल बैच भी शुरू हो गए, जैसे आपका फिजिकल कंप्लीट हो आप प्री मेडिकल के लिए भी आ सकते हैं अकेडमी। जय हिंद, जय भारत।